हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों बात कर रहे हैं सीरियल ghum hai kisikeypyarmain के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि सीरियल से जुड़ा सवाल आपके मन में ये आ रहा होगा एंड कमेंट सेक्शन कल इस सवाल से भर रखा था पूरी तरीके से कि क्या वाकई में यहां पर गोली तीनों शख्स को ना लगकर क्या छोटे बच्चे विनायक को लगेगी और क्या विनायक की जान खतरे में जाने वाली है। और वहीं पर जिन लोगों ने आज का एपिसोड देखा वो सभी लोग ये सवाल कर रहे हैं कि क्या सोनाली की जो भविष्यवाणी है वो वाकई में सच हो जाने वाली है, क्योंकि जब बप्पा से भवानी काकू प्रार्थना कर रही होती है कि हमारे बच्चों को जो है, मेरे बच्चे को जो है, पोते को जो है सुरक्षित रखना, तो यहाँ पर सोनाली आकर कहती है कि आप कैसे कह सकती हैं, पहले भी तो खतरा आया था विनायक के ऊपर जब सही उसे लेकर चली गई थी। और ऐसे में भवानी काकू काफी इमोशनल हो जाती है और कहीं ना कहीं सोनाली की भविष्यवाणी जो है प्रीकैप में सच होते हुए नजर आ रही है, क्योंकि यहां पर नागपुर की तो पूरी तरीके से धज्जियां जो है सीरियल के मेकर्स उड़ा चुके हैं, क्योंकि नागपुर में ना तो अच्छे पुलिस ऑफिसर हैं ना ही अच्छे डॉक्टर हैं, हॉस्पिटल बचे कुछ कुछ बच गए हैं और आए दिन हाईजैक होते रहते हैं यहां पर। और किडनैपिंग तो बड़ी ही मामूली बात है, चलता फिरता कोई भी किडनैपिंग कर लेता है और चोर की जरूरत पड़ती है तो चोर भी एक मामूली सी औरत से जो है ब्लैकमेल हो जाते हैं और इस चक्कर में बड़े-बड़े और चोरियां कर लेते हैं। और अब तो नागपुर की सड़कें भी खराब है, क्योंकि हर बार गाड़ी पंचर होकर खाई में उधर उधर गिरती ही रहती है। यार नागपुर में इतनी खाई आई कहां से, मैं तो ये सोच रहा हूं। वेल, छोड़ते हैं इन सब चीजों को, हम तो कहानी की ओर बढ़ेंगे। तो यहाँ पर ट्रक वाले भाई साहब जो है वो थोड़े समझदार यहाँ पर निकलने वाले हैं, क्योंकि नागपुर की सड़कों को आसानी से समझ चुके हैं, उन्होंने पता है कि ऐसे हादसे आए दिन होते रहते हैं और बेसिकली चौहान निवास के लोगों के साथ ही होते हैं। मुझे तो लगता है चौहान निवास के लोगों को यहाँ पर हवन ववन करा लेना चाहिए घर के अंदर, ये पार्टी को छोड़कर कुछ शुद्ध वातावरण बनाना चाहिए, क्योंकि इतने सारे खतरे यार किसके ऊपर आते हैं भला, और वो भी इतने बड़े बड़े की जान की बाजियां लग जाती है। यहां पर एक्सीडेंट से तो वो लोग बच जाने वाले हैं, लेकिन विराट ने जो पुलिस फोर्स लगाई है पत्र लेखा के लिए और पूरी तरीके से ये कहा है कि इसको लो प्रोफाइल केस रखना, यानी कि ज्यादा इसके बारे में चर्चा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहां पर वैसे तो विराट कानून का रखवाला बनता है, लेकिन असल बात तो यह है कि मिसिंग की रिपोर्ट भी जो है 24 घंटे से पहले नहीं लिखाई जा सकती है। एंड पत्रलेखा खुद मैच्योर है, काफी बड़ी है एज में, तो यहां पर किसी भी तरीके की नादानी वो नहीं करेगी, अपने फैसले वो खुद ले सकती है लीगली भी देखा जाए तो। लेकिन इसके बावजूद विराट ने जो है पुलिस फोर्स लगा दी है उसके पीछे, और इसी रीजन के साथ पत्रलेखा जो है पकड़ में आने वाली है। और पत्रलेखा को पका-, पता चल जाएगा कि विराट ने उसे रोकने के लिए हर एक मुमकिन कोशिश की है। लेकिन यहां पर पत्रलेखा जो है इसके बाद एक और बड़ा कदम उठाने वाली है यहां पर, और वो प्रीकैप वाला सीन आप जो लगातार देख रहे हैं। जी हां दोस्तों, यहां पर आप सभी को मालूम है कि पत्रलेखा जब उसको लंदन लेकर नहीं जा पाएगी, सब जगह पर उसे सिक्योरिटी मिलने वाली है, तो पत्रलेखा को लगेगा कि यहां पर रहना तो अब नागपुर में ही है, नागपुर से बाहर निकलना तो बहुत मुश्किल है, लेकिन नागपुर में रहते हुए भी जो है सई को अपना बच्चा वो सौंप दे, इतनी ज्यादा वो हार नहीं मानेगी और ना ही विराट को वो पास जाने वाली है। यानी कि ये कहें कि पत्रलेखा अब एकदम वन मैन आर्मी की तरह जो है आर्मी नहीं कहूंगा क्योंकि आर्मी के साथ कभी भी नेगेटिव थिंग्स नहीं जुड़ी होती है। आर्मी हमेशा ही, मैं तो बहुत रिस्पेक्ट करता हूं इंडियन आर्मी की खासकर, और सभी की, मतलब आर्मी की रिस्पेक्ट ही होती है हर जगह पर। तो ये नहीं कहूंगा कि वन मैन आर्मी है, ये कहूंगा कि वो अकेली जो चौहान निवास के लोगों पर और खासकर विराट और उसके पुलिस ऑफिसर पर जो है भारी पड़ने वाली है, क्योंकि पुलिस ऑफिसर जो है यहां पर उसे देख लेने वाले हैं और पुलिस वाले देखे ना देखे पत्रलेखा उन्हें देखकर सतर्क हो जाएगी एंड उसके बाद जो है पत्रलेखा का पता चलने वाला है एंड उसके बाद आपको ये प्री कैप वाला सीन देखने को मिलने वाला है जहां पर बंदूक जो है तान दी जाएगी। अब यहां पर बहुत ज्यादा देखना यह है कि पत्रलेखा वाकई में बंदूक उठाकर जो है विराट की और सई के सामने जो है खड़ी हो जाती है या फिर ये विराट का ड्रीम निकलता है। हालांकि दोस्तों फिलहाल की कहानी देखने के बाद तो साफ पता चल रहा है कि अब ये ड्रीम सीन नहीं लग रहा है, क्योंकि पत्रलेखा अगर लंदन नहीं जा पाएगी बच्चे को लेकर तो वह नागपुर में रहकर अगर विनायक को उसके अपने पास रखना है तो उसे बचकानी हरकतें तो करनी ही पड़ेगी और इसे क्रिमिनल टाइप के काम तो करने ही पड़ेंगे, जिसे रोकने के लिए विराट मेहनतकारी करने वाला है। और यहां पर मुझे नहीं लगता दोस्तों कि विनायक को गोली लगने वाली है, क्योंकि I think ये गोली जो है विराट को ही लगने वाली है और पत्रलेखा और सही तो आउट है बिल्कुल, तो विनायक और विराट ही बचते हैं। और देखना बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है कि सीरियल के मेकर्स जो है बच्चे को मोहरा बनाते हैं कहानी को आगे बढ़ाने के लिए, या फिर यहां पर पूरी तरीके से कहानी जो है विराट के कंधों से रोकर गुजरती है और विराट के शरीर के आर पार बंदूक की गोली हो जाती है। हालांकि दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि इन सब चीजों के बाद भी जो है सही की जीत तो यहां पर इतनी आसानी से आपको देखने को नहीं मिलेगी। एंड मैं ये बात क्यों कह रहा हूं ये आपको समझनी पड़ेगी यहां पर, क्योंकि बहुत सारे लोग इस बात की आस लगाए बैठे हैं कि बस ये अब लास्ट ट्रैक है, इसके बाद सही की एंट्री चौहान निवास में है, चौहान निवास के लोग सही के फेवर में होंगे एंड पूरी तरीके से कहानी जो है पॉजिटिव हो जाएगी, भवानी काकू और बाकी सब लोग जो है पत्रलेखा के अगेंस्ट हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि पत्रलेखा का असली जो मकसद था वो पूरा ऑलरेडी हो चुका है और ये मकसद जो है एक कहानी के अंदर छुपा था जो कि विनायक को पत्रलेखा सुनाती है। यानी कि ये कहें कि छोटे से बच्चे विनायक का पूरी तरीके से माइंड वॉश जो है पत्रलेखा कर चुकी है और अब सिचुएशन कोई भी क्यों ना हो, गोली किसे भी क्यों ना लगे, यहां पर सबसे पहले विनायक जिसे अपनाने वाला है वो और कोई नहीं बल्कि पत्रलेखा होने वाली है। और सही भी जिद पर अड़ जाएगी कि पत्रलेखा ने बहला फुसला दिया है विनायक को, इसीलिए विनायक ऐसी बातें कर रहा है, लेकिन विनायक को मैं भी छोड़ने वाली नहीं हूं। एंड ऑल ओवर यहां पर विराट को जो है फिर से दो नाव में सवार होना होगा। एंड चौहान निवास भी लोग के लोग जो हैं वो भी यहां पर सही को ब्लेम नहीं करने वाले इस बार कि सब कुछ जंगली मुर्गी की वजह से हुआ है, वो यहां नहीं रह सकती है। यहां पर सब लोग जो है एकदम साइलेंट मोड में आपको नजर आने वाले हैं। केवल और केवल जो है अब कहानी कैसे मोड़ पर आकर रुक जाएगी जहां पर चौहान निवास, सई, विनायक सभी सब एक जगह आकर रहेंगे और एक जगह आ जाएंगे और वहीं से कहानी जो है आगे बढ़ने वाली है।
यानी कि ये कहूं कि कहानी का एक पुनर्जन्म होने वाला है। हालांकि ये पहले भी देख चुके हैं सेम कहानी, लेकिन एक नया मोड़ जो है कहानी में आपको देखने को मिलेगा इस ट्रैक के बाद। हालांकि ट्रैक अभी काफी अच्छा खासा चलने वाला है, जो कि आप आने वाले एपिसोड्स में देखेंगे। तो कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियन शेयर जरूर कीजिए ये आप लोग कितने ज्यादा खुश हैं इस ट्रैक को लेकर। इसके बाद जो शुरू होगा, जहां पर फिर से कहानी चौहान निवास में सबके साथ आगे बढ़ने वाली है। कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियन जरूर दीजिए एंड आपकी ड्रीम स्टोरी लाइन क्या है, कल की वीडियो में बहुत कम ही लोगों ने बताया, तो आज भी बता दीजिए प्लीज। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आप पर आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट मैं आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। कोई भी सवाल instagram पर शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।